वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में follo करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram channel जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
Hello everyone, welcome to study for civil services. I am Ichha Mishra और ये वीडियो series हमारी prelims के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की चल रही है। इसमें प्रयास किया जा रहा है कि इम्पोर्टेंट टॉपिक्स को होलिस्टिकली कवर किया जाए, जो भी आपके एग्जाम में आने की संभावना है, और साथ में उन टॉपिक्स से संबंधित जो uppsc और upsc में प्रश्न पूछे गए हैं उनको भी यहाँ पर अटैच किया गया है। ये हमारी बाइलिंगुअल series चल रही है, हम डे 53 में पहुँच गए हैं। अगर आप इसको सही से follo करेंगे तो ये series आपके लिए डेफिनेटली बहुत हेल्पफुल होने वाली है। एंड आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप हमारे पेड ग्रुप से जुड़ सकते हैं। साथ में uppcs के द्वारा कंडक्ट कराए जा रहे एग्जाम्स जैसे कि pcs, ro aro, beo, इन सभी के लिए क्रैश कोर्सेज अवेलेबल हैं। आप इनको ज्वाइन कर कर लाभ प्राप्त कर सकते हैं। और HCS, BPSC, UKPSC जैसे एग्जाम्स के लिए भी क्रैश कोर्सेज चलाए जा रहे हैं और उनको भी आप ज्वाइन कर कर बेनिफिट ले सकते हैं। इनसे संबंधित अधिक जानकारी आपको गिवन नंबर्स पर मिल जाएगी। और आपने अगर अभी तक हमारे free telegram चैनल को नहीं join किया है तो इसे जल्द से जल्द join कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर चैनल से संबंधित सभी अपडेट्स आपको आसानी से उपलब्ध हो जाएंगे। तो आइए अब हम देखते हैं अपना आज का हम क्या डिस्कशन करने वाले हैं। तो लास्ट वीडियो में हम वाइसरॉयज और ये जो गवर्नर जनरल्स थे वो देख रहे थे, तो उसी का कंटिन्यूएशन है। आज के वीडियो में भी मैं पहले आपको थोड़ा सा जिस्ट बता दूंगी, एक सीक्वेंस बता दूंगी, उसके बाद हम फिर इनको डिस्कस करेंगे। तो पहले सीक्वेंस देख लेते हैं। देखिए, हमने डलहौजी तक देख लिया था। हमने कहा था कि वो एक डल व्यक्ति हैं और इनकी ऐसी नीतियां रही कि आगे चलकर जो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ वो इनकी नीतियों के परिणाम स्वरूप ही हुआ था। उसमें काफी मुख्य भूमिका इनकी नीतियों की रही। तो डलहौजी चले जाएंगे और उसके बाद कैनिंग आएंगे। कैनिंग कब आएंगे? कैनिंग आएंगे अठारह सौ छप्पन में। कैनिंग अठारह सौ छप्पन में आएंगे और उसके बाद ही इनके समय पर ही विद्रोह होगा अठारह सौ सत्तावन का। ये बासठ तक रहेंगे और जब इनके समय पर विद्रोह हो जाएगा तो अब क्या होगा, जो ब्रिटिश एम्पायर भारत में चल रहा था ईस्ट इंडिया कंपनी के अंतर्गत, वो डायरेक्टली किसके अंतर्गत आ जाएगा? ब्रिटिश गवर्नमेंट के अंतर्गत। तभी उस, उन्होंने वो क्या करेंगे, वो नाम बदल देंगे। गवर्नर general जो अभी तक भारत का था वो क्या हो जाएगा? वाइसरॉय। वाइसरॉय का मतलब होता है रिप्रेजेंटेटिव। तो भारत के पहले वाइसरॉय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग। ये अठारह सौ बासठ तक रहेंगे। उसके बाद कैनिंग के बाद आएंगे एल्गिन। कैनिंग, एल्गिन, एल्गिन आएंगे और ये रहेंगे अठारह सौ बासठ से अठारह से तिरसठ के बीच में। फिर हम देखेंगे एक दो और आएँगे, लेकिन वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, थोड़े कार्यकाल के लिए आएँगे। तो जो इंपॉर्टेंट है कैनिंग, एल्गिन और उसके बाद आएँगे जॉन लॉरेंस। ठीक है, तो जॉन लॉरेंस, जॉन लॉरेंस जो आएँगे इनका क्या काल, कार्यकाल रहेगा? अठारह से लेकर ये 69 तक रहेंगे। ठीक है, 69 तक रहेंगे। कैनिंग, एल्गिन, जॉन लॉरेंस। और उसके बाद हम देखेंगे आएँगे मेयो। लॉर्ड मेयो का नाम आप लोगों ने सुना होगा, इनके समय पर सबसे पहली बार जो सेंसस कंडक्ट करवाए गए थे अठारह सौ बहत्तर में, वो इन्हीं के समय पर करवाए गए थे। इनका टाइम पीरियड क्या रहा था? 69 से 1869 से 1872 तक। तो कैनिंग आए, एल्गिन आए, फिर जॉन लॉरेंस आए, उसके बाद मेयो आए। कैनिंग, एल्गिन, जॉन मेयो। फिर हम देखते हैं जो इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट जो आएँगे वो कौन आएँगे? वो आ जाएँगे लॉर्ड नॉर्थब्रुक। नॉर्थब्रुक, मेयो के बाद एम से मेयो, उसके बाद एम एन, मेयो के बाद नॉर्थब्रुक आएँगे और इनका कार्यकाल रहेगा बहत्तर से लेकर छिहत्तर तक। ठीक है, तो आप लोग चाहें तो ऐसे एक सीक्वेंस में अपनी नोटबुक में लिख सकते हैं, फिर आप लोगों को याद रहेगा ये सब। तो ये सीक्वेंस रहा पहले हमारा कैनिंग, एल्गिन, लॉरेंस, मेयो और नॉर्थब्रुक का। छिहत्तर तक नॉर्थब्रुक रहेंगे। उसके बाद कौन आएँगे? नॉर्थब्रुक हमने देख लिया। फिर हम देखेंगे, फिर आते हैं लॉर्ड लिटन। देखिए लिटन है, लिटिल आ रहा है इनके नाम में, तो इनकी जो सोच है वो भी काफी लिटिल रही और इन्होंने ऐसी खराब नीतियाँ करी जिसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ, इनको वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट लाना पड़ा, क्योंकि ऐसी ऐसी इन्होंने नीतियाँ चलाई जिनके खिलाफ न्यूज़पेपर्स में पब्लिश किया गया और फाइनली उनको लगा कि अगर हम ऐसी चीजें लोगों को, लोगों के सामने आएँगी तो वो और भड़क जाएँगे, तभी ये वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट लाए। तो लिटन को लिटिल से याद रखिएगा, लिटिल इनकी सोच थी, 1876 से 80 तक रहेंगे और ये इनके समय पर काफी ज्यादा फेमाइन भी पड़े, लेकिन तब भी इन्होंने उसके लिए कुछ नहीं किया और इन्होंने दिल्ली दरबार ऑर्गेनाइज करवाया और उस पर पैसा खर्च किया। ठीक है, तो ये काफी लिटिल सोच के थे, तभी इनकी ऐसी एक्टिविटीज रही। फिर हम देखेंगे इसके बाद आएँगे लॉर्ड रिपन। तो जब ये लिटिल सोच वाला व्यक्ति चला गया तो लॉर्ड रिपन आए। रिपन ने सोचा कि अब जब बहुत ही खराब हो चुका था कि फेमाइन आ चुका था और तब भी उन्होंने दिल्ली दरबार कंडक्ट करवाया, वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट लगा दिया 1878 का, चीजें मतलब काफी बुरी हो चुकी थी। तो उसके बाद कुछ हमें थोड़े से बेहतर आदमी दिखे, वो थे लॉर्ड रिपन, जिन्होंने कुछ उनकी नीतियाँ अच्छी रही। और इनके समय पर, लॉर्ड रिपन के समय पर क्या होता है, पहला फैक्ट्री एक्ट आता है। इन्होंने जो वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट लिटन के समय पर लागू किया गया था उसको हटा दिया।
और भी इनके समय पर कुछ कुछ चीजें अच्छी हुई। तो जब बहुत ही खराब हो गया था उसके बाद थोड़ी सी अच्छाइयों के साथ लॉर्ड रिपन आएंगे। उसके बाद रिपन के बाद आते हैं एक डफर आदमी जिनको डफरिन कहा गया, और ये इतने डफर थे कि इनके समय पर एक बड़ा ऑर्गेनाइजेशन इंडियन नेशनल कांग्रेस का नामक जो ऑर्गेनाइजेशन था, पॉलिटिकल पार्टी थी, वो स्टैब्लिश हो सकी, क्योंकि ये इतने डफर थे कि ये समझ ही नहीं पाए कि इतनी स्ट्रॉन्ग पार्टी स्टैब्लिश हो गई। ठीक है, तो इस तरीके से आप सीक्वेंस में याद कर पाएंगे। 1884 से 1888 तक इनका कार्यकाल रहा। उसके बाद जब डफर हो गए, उसके बाद कौन आएगा? लैंसडाउन। लैंसडाउन, लैंसडाउन आएंगे 1888 से लेकर 94 के पीरियड के लिए। ठीक है, जो डफर हो गए, डफर के बाद सब कुछ डाउन होने लगा, तो लैंसडाउन आ गए। ठीक है, उसके बाद कौन आएगा? Lytton, Ripon, Dufferin, Lansdowne. Lansdowne के बाद हम देखते हैं, लैंसडाउन के बाद आएंगे एल्गिन। ये जो एल्गिन है इनका कार्यकाल क्या रहेगा? अठारह सौ चौरानवे से निन्यानवे तक। ठीक है, उसके बाद आते हैं कर्जन। कर्जन के समय पर ही हम देखते हैं कि बंगाल का पार्टीशन होगा। ठीक है, 1899 से 1905 में ये रहे और इन्होंने ही ये काफी ज्यादा इन्होंने क्रूर नीतियां अपनाई और बंगाल का पार्टीशन कर दिया, जिसकी वजह से फिर स्वदेशी मूवमेंट भी चलाया गया था। राइट, कर्जन के बाद कौन आएगा? मिंटो आएंगे। ये जो मिंटो है ये आएंगे फिर 1905 से 10 तक के लिए, 5 साल के पीरियड के लिए आएंगे मिंटो। और आपने जो रिफॉर्म्स का नाम सुना होगा, मोर्ले मिंटो रिफॉर्म्स। क्यों मिंटो उनके नाम में क्यों आता है रिफॉर्म्स में? क्योंकि उस समय पर वाइसरॉय भारत का कौन था? लॉर्ड मिंटो। और मोर्ले कौन थे? सेक्रेटरी ऑफ state थे इंडिया के लिए, तभी मोर्ले मिंटो रिफॉर्म्स इसको कहा जाता है। फिर हम देखेंगे कि इनके बाद, मिंटो के बाद हार्डिंग आ जाएंगे और इनका कार्यकाल क्या रहेगा हार्डिंग का? 1910 से लेकर 16 के बीच में रहेंगे। इस समय पर जो बम का कांड होता है, बम फेंका जाता है वाइसरॉय पर, वो कौन से वाइसरॉय थे? लॉर्ड हार्डिंग के ऊपर। लेकिन वो इतने हार्ड थे कि उनको कुछ असर नहीं हुआ और उनकी मृत्यु उस बम कांड में नहीं होती है। इस तरीके से आप कुछ रिलेट करके नाम याद रख सकते हैं। तो एल्गिन हो गए, कर्जन हो गए, मिंटो हो गए, हार्डिंग हो गए। हार्डिंग के बाद कौन आएंगे? हार्डिंग के बाद आएंगे चेम्सफोर्ड।
चेम्सफोर्ड आएँगे और चेम्सफोर्ड का कार्यकाल था 1916 से 21 के बीच में और इसी समय पर हम देखते हैं आएँगी हमारे सामने मॉन्टेस्क्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स। तो अब आप समझ गए होंगे चेम्सफोर्ड उस समय के वाइसरॉय थे और मॉन्टेस्क्यू सेक्रेटरी ऑफ state थे। और उसके बाद आएँगे रीडिंग। देखिए रीडिंग का जो कार्यकाल है वो 1921 से 26 के बीच में रहा है। इसको याद भी हम आसानी से कर सकते हैं कि हम में से ज्यादा लोग जो है आप लोग 21 से 26 के बीच की आयु के होंगे। इसी समय पर आप रीड कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, तो वही इनका रीडिंग का कार्यकाल 1921 से 26 के बीच में रहा। फिर इरविन आएँगे, रीडिंग के बाद कौन आएँगे? इरविन आएँगे। इनका कार्यकाल रहा 1926 से 29 के बीच में। उसके बाद हम देखते हैं विलिंगडन आएँगे। विलिन, विलिंगडन का कार्यकाल क्या रहेगा? विलिंगडन का कार्यकाल रहेगा 1931 से 36 के बीच में। ठीक है, विलिंगडन का कार्यकाल 1931 से 36 के बीच में रहेगा। और उसके बाद आएँगे लिथगो, वेवेल और माउंटबेटन। ठीक है, तो उनको हम देख लेंगे। और आज हम आज के वीडियो में कहाँ तक डिस्कस करेंगे, पूरा हम नहीं कंप्लीट करेंगे, हम केवल इरविन तक देखेंगे, लेकिन तब भी मैंने आपको ये थोड़ा बता दिया है। आइए अब हम उसको डिस्कस करते हैं और साथ में ही लर्न करने का प्रयास कीजिएगा, सब कुछ हो जाएगा, इतना घबराने की जरूरत नहीं है। तो चलिए देखते हैं। देखिए एक क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि हिंदू, हिंदू विडो रिमैरिज एक्ट किस समय पर आया? 1856 में आया। तो ये हम थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं कि डलहौजी का समय था कि वो कैनिंग का। तो याद रखिएगा ये कैनिंग के समय पर आया था और इन्हीं के समय पर अठारह सौ सत्तावन का रिवोल्ट हुआ। और इन्होंने यूनिवर्सिटीज एस्टैब्लिश की थी कलकत्ता की, बॉम्बे की और मद्रास की अठारह सौ सत्तावन में। ये थोड़े पॉइंट्स हैं, याद रखते हुए चलिएगा। और जब विद्रोह हो गया अठारह सौ सत्तावन का तो उसके बाद क्या हुआ, 1 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को क्वीन विक्टोरिया थी उस समय, इंग्लैंड में कौन सी क्वीन थी? क्वीन विक्टोरिया। उन्होंने एक उद्घोषणा करी और उनकी उद्घोषणा के परिणाम स्वरूप ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अट्ठावन का लाया गया था। देखिए जब इतना बड़ा विद्रोह हो गया तो ब्रिटिशर्स जो थे वो डर गए और उन्होंने कहा अब ईस्ट इंडिया कंपनी जो रूल कर रही थी उनको नहीं रूल करने दिया जाएगा, अब हम डायरेक्ट कंट्रोल अपने अंडर ले लेंगे। ब्रिटिश की सरकार ने कहा हम डायरेक्ट ले लेंगे कंट्रोल। तो उसी के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट लाया गया था और इसके माध्यम से कुछ चेंजेस किए गए। ठीक है, और जो चेंजेस किए गए उसके अंतर्गत गवर्नर जनरल जो भारत के थे उनको वाइसरॉय बना दिया गया और वहाँ पर एक सेक्रेटरी ऑफ state भी स्टैब्लिश कर दिया गया इंग्लैंड में। ठीक है, तो ये सारे कुछ चेंजेस हुए थे इस एक्ट के अंतर्गत, जो आप इस एक्ट को पढ़ेंगे तो आप पढ़ लेंगे, तो उसकी डिटेल में फिलहाल हम नहीं जा रहे हैं। तो ये पहले वाइसरॉय बन गए थे लॉर्ड कैनिंग, और इन्हीं के समय पर इंपीरियल civil services का भी फॉर्मेशन हुआ था। इंपीरियल civil services का फॉर्मेशन लॉर्ड कैनिंग के समय पर हुआ था। फिर हम आते हैं इसी समय पर हमको व्हाइट म्यूटनी भी देखने को मिलती है यूरोपियन ट्रूप्स की, जो 1859 में हुई थी। तो ये क्यों हुई थी बेसिकली? तो बेसिकली ये इसलिए हो गई थी क्योंकि उस समय पर ईस्ट इंडिया कंपनी के भी अपने ट्रूप्स थे और जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उसके भी ट्रूप्स थे, लेकिन जब अठारह सौ अट्ठावन का एक्ट आ गया तो फिर ये जो इनकी पावर्स थी और इसमें जो डिस्ट्रीब्यूशन था बेसिकली जो इनको पेमेंट्स वगैरह मिल रही थी उसके संबंध में इन लोगों ने म्यूटनी कर दी थी, इसीलिए ये वाइट म्यूटनी हुई थी। तो अब आपको अगर सीक्वेंस में याद रहेगा तो आपको सोचना नहीं पड़ेगा कि वाइट म्यूटनी कब हुई थी, कारण आपको पता चल गया, ज्यादा इसकी डिटेल के कारण में जाने की जरूरत नहीं है। और फिर उसके बाद ये इंडियन पीनल कोड भी लेकर आते हैं 1860 में, कि भारतीय दंड संहिता लेकर आएंगे जिससे भारतीयों को सही से रूल किया जा सके। उसके बाद 1861 में ही हम देखते हैं कि इंडियन हाई कोर्ट्स एक्ट भी आता है और इंडियन काउंसिल्स एक्ट आता है 1861 में, इंडियन सिविल सर्विस एक्ट आता है 1861 में, पुलिस एक्ट आता है 1861 में और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया भी 1861 में स्टैब्लिश होता है। तो कुल मिलाकर ये कुछ कुछ चीजें आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि इंडिया में अपने जो पकड़ है उसको और स्ट्रॉन्ग करने के लिए ये सारे एक्ट्स लाए गए थे। ठीक है, फिर हम देखते हैं इनके बाद कौन आएंगे, लॉर्ड एल्गिन आएंगे। ये एक वर्ष के लिए आते हैं बासठ से तिरसठ के बीच में, और इनके समय पर जो महत्वपूर्ण चीज होती है वो होती है establishment of Calcutta, Bombay and Madras high court अठारह सौ बासठ में। देखिए कैनिंग के समय पर एक्ट आता है इंडियन हाई कोर्ट्स एक्ट 1861 का, और जब वो चले जाते हैं और एल्गिन आ जाते हैं उस समय पर बासठ में इन तीन जगहों पर हाई कोर्ट्स स्टैब्लिश होती हैं। तो ये याद रखिएगा, एल्गिन के समय पर ये हुआ। फिर आगे बढ़ते हैं और कौन आ जाते हैं, जॉन लॉरेंस आ जाते हैं। जॉन लॉरेंस 1864 से लेकर 1869 के पीरियड के लिए आते हैं और इनके समय पर क्या-क्या होता है,
तो जॉन लॉरेंस के समय पर क्या होता है, भूटान वॉर होता है। अठारह के बीच में भूटान वॉर हुआ और इन्होंने शिमला को इंडिया की समर कैपिटल बना दिया था ऑफिशियली अठारह में। हमने देखा था कि डलहाउजी ने डिक्लेयर किया था कि हम बनाएंगे शिमला को समर कैपिटल, ठीक है, लेकिन ऑफिशियल जो हुआ था वो किसके समय पर हुआ था, जॉन लॉरेंस के समय पर। आप ऐसे याद रखिएगा, डलहाउजी के बाद कौन आते हैं, कैनिंग, लेकिन कैनिंग के समय हो गया था रिवोल्ट और उनके पास इतना उनको समय नहीं मिला कि वो कुछ ऑफिशियल कैपिटल डिक्लेयर कर सके, समर कैपिटल। और उसके बाद एल्गिन आते हैं तो उनके पास भी केवल एक साल का ही वक्त था तो वो भी ये नहीं कर पाए। लेकिन जब जॉन लॉरेंस आए 64 से 69 के लिए, तब इन्होंने समर कैपिटल डिक्लेयर करी अठारह में। और अठारह में इलाहाबाद हाई कोर्ट स्टैब्लिश हुई, ठीक है। बासठ में किसका किसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ, कौन कहाँ कहाँ के हाई कोर्ट्स का, वो हम देख चुके हैं कहाँ कहाँ का हुआ था। कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास का अठारह में हुआ 1861 के एक्ट के परिणाम स्वरूप। और फिर छाछठ में यहाँ के हाई कोर्ट का होता है।
और इनके समय पर क्या हुआ, उड़ीसा में फेमाइन आया था अठारह में। तो जब फेमाइन आ गया तो अब अंग्रेजों को के ऊपर भी प्रेशर होता था कि वो कुछ करें, ठीक है। तो वो कुछ अच्छा तो कर नहीं पाते थे, लेकिन मजबूरी में उनको कोई ना कोई कमीशन स्टैब्लिश करना पड़ता था कि जो भी फेमाइन के कारण है उनको देखें और आगे फेमाइन ना आए। तो इसी के लिए उन्होंने एक फेमाइन कमीशन स्टैब्लिश किया था अठारह सौ सड़सठ में। तो जब फेमाइन आ जाते थे उसके बाद ये लोग कमीशन स्टैब्लिश करते थे। अठारह सौ छियासठ में उड़ीसा में फेमाइन आया और अठारह सौ सड़सठ में जॉन लॉरेंस ने ये फेमाइन कमीशन स्टैब्लिश किया। और ये टेनेंसी एक्ट लाए गए थे पंजाब और अवध में अठारह सौ अड़सठ में। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है कि काश्तकारी अधिनियम अठारह सौ अड़सठ कहाँ कहाँ पर लाया गया था और इसका ईयर क्या था। तो जॉन लॉरेंस का हमने देख लिया इनके समय पर क्या क्या हुआ। इनके समय पर सबसे पहले क्या हुआ, इन्होंने भूटान वॉर हुआ इनके समय पर, फिर शिमला को ऑफिशियल कैपिटल बना दिया गया, इलाहाबाद हाई कोर्ट स्टैब्लिश कर दिया गया, फेमाइन कमीशन आया और टेनेंसी एक्ट आया। भूटान से संबंधित एक चीज हुई, फिर शिमला को इन्होंने बनाया और फिर ये इलाहाबाद आया। उसके बाद फेमाइन कमीशन और उसके बाद टेनेंसी एक्ट कहाँ कहाँ पर, पंजाब और अवध में। तो ये इनके चार पांच पॉइंट्स ऐसे लर्न कर लीजिए। उसके बाद आते हैं लॉर्ड मेयो। लॉर्ड मेयो 1869 से लेकर 72 के बीच में रहे और इनका सबसे इंपॉर्टेंट काम है जो कई बार पूछा गया है, इन्होंने पहली बार भारत में सेंसस कंडक्ट करवाए थे, यानी कि जनगणना करवाई थी 1872 में। हालांकि इसको, अ, एक सीक्वेंस में और कंटिन्यूअस जो जनगणना हुई थी वो इनके समय पर नहीं, वो शुरू की गई थी लॉर्ड रिपन के समय पर। तो रिपन ने कुछ अच्छे काम किए थे, उसमें ये भी अच्छा काम था जो हम अभी आगे देखेंगे। सबसे पहले 1872 में हुई थी। उसके बाद इन्हीं के समय पर केशव चंद्र सेन जो थे, इन्होंने इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन स्टैब्लिश किया था 1870 में। केशव चंद्र सेन ने क्या स्टैब्लिश किया था? इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन 1870 में। और लॉर्ड मेयो ने स्टैब्लिश किया था department of agriculture and commerce. तो इन्होंने सेंसस करवाए और इन्होंने एग्रीकल्चर और कॉमर्स का एक डिपार्टमेंट भी स्टैब्लिश करवाया 1872 में। और स्टैटिस्टिकल सर्वे ऑफ इंडिया इन्होंने 1872 में करवाया स्टैब्लिश। तो इनके कौन-कौन से मेजर तीन काम क्या हैं? एक तो इन्होंने सी से सेंसस करवाए, इन्होंने सी से एग्रीकल्चर भी है लेकिन कॉमर्स वाला डिपार्टमेंट स्टैब्लिश करवाया, और इन्होंने एक काम एस से करवाया, statistical survey of India establish करवाया, ठीक है। और ये इनके तीनों काम 1872 के ही हैं। इसके अलावा केशव चंद्र सेन ने इनके समय पर ही एक इंडियन रिफॉर्म एसोसिएशन स्थापित किया था 1870 में।
फिर हम देखते हैं लॉर्ड नॉर्थब्रुक आते हैं और इनका कार्यकाल क्या है, 1872 से 1876 के बीच में, ठीक है, ये थोड़ा गड़बड़ लिख गया है, 1872 से 76 के बीच में रहे। और इनके समय पर एक एक्ट आता है ड्रामेटिक परफॉर्मेंसेज एक्ट 1876। ये क्या होता है एक बार देख लीजिए, और ये ईयर्स बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इनके लिए पूछ लिया जाता है कि कौन सा एक्ट कब आया। तो ड्रामेटिक परफॉर्मेंसेज एक्ट क्या था, क्या होता था बेसिकली उस समय पर जो भारतीय थे वो प्रोटेस्ट करने का उनके पास क्या जरिया था कि जो भी ब्रिटिश की पॉलिसीज थी उनके खिलाफ कैसे आवाज़ उठाते थे, या तो न्यूज़पेपर में आर्टिकल्स निकालते थे ताकि लोग जागरूक हो सके, लोगों को पता चल सके। उसी प्रकार थिएटर के माध्यम से भी ऐसी परफॉर्मेंसेस दी जाती थी जिससे अंग्रेज़ों की नीतियों को बारे में लोगों को बताया जा सके और उनके बारे में प्रोटेस्ट किया जा सके, ठीक है। तो उसी के लिए ये एक्ट लाया गया था ताकि जो भी थिएटर में परफॉर्मेंसेस हो रही हैं, लोग अपने प्रोटेस्ट प्रदर्शन कर रहे हैं, उनको एक तरीके से ब्रिटिश कंट्रोल कर सके, उनके खिलाफ कोई भी चीज़ ना हो, इसीलिए वो ये एक एक्ट ले आए थे 1876 में। उसके बाद ये नॉर्थ ब्रुक के समय आया और Mohammedan Anglo Oriental College Sir Syed Ahmad Khan के द्वारा स्थापित किया गया था 1875 में। और इसको वर्तमान में क्या कहा जाता है, इसको वर्तमान में कहा जाता है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। तो ये 75 में स्टैब्लिश हुई थी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, किसके द्वारा, सर सैयद अहमद खान के द्वारा। और इनके समय पर क्या हुआ, प्रिंस ऑफ वेल्स जो थे एडवर्ड सेवन, ये भारत आए थे 1875 में, ठीक है। तो प्रिंस ऑफ वेल्स एडवर्ड सेवन जो थे कब आए थे, 1875 में ये भारत की यात्रा पर आए थे। उसके बाद इन्होंने रिजाइन कर दिया था नॉर्थ ब्रुक ने, क्योंकि जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थे उस समय के बेंजामिन डिजराइली, उन्होंने एक ट्रीटी करने के लिए कहा था अफगानिस्तान के शेर अली खान के साथ, जो इन्होंने नहीं करी तो इन्होंने रिजाइन कर दिया था। तो इनसे संबंधित क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हो गए। सबसे पहले तो इनके नॉर्थ ब्रुक के समय पर इन्होंने क्या किया, एक ड्रामेटिक परफॉर्मेंसेज एक्ट लेकर आ गए थे 1876 में। और उसके बाद इन, इन्हीं के समय पर Mohammedan Anglo Oriental College establish किया गया था सर सैयद अहमद खान के द्वारा। उसके बाद प्रिंस ऑफ वेल्स जो थे एडवर्ड सेवन, ये आए थे। ये दोनों काम, एक कॉलेज स्थापित हुआ था और ये प्रिंस आए थे विजिट करने भारत की, दोनों 1875 में हुए। उसके बाद 76 में एक एक्ट भी लाए थे और 76 में फिर उन्होंने रिजाइन भी कर दिया, क्योंकि जो उस समय के प्राइम मिनिस्टर थे बेंजामिन डिजराइली, इन्होंने इनसे एक ट्रीटी करने के लिए कह दी थी, तो इनको नहीं पसंद आया और इन्होंने रिजाइन कर दिया। तो नॉर्थ ब्रुक से संबंधित ये तीन चार पॉइंट्स लर्न कर लीजिए। फिर हम देखते हैं इनके बाद कौन आया, लॉर्ड लिटन। लिटन मैंने आपको ऑलरेडी बताया, लिटन को आप थोड़ी लिटिल सोच से रिलेट कर लीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि इनकी जो क्रूएल नीतियां थी वो कैसी थी, ठीक है। तो इनके समय पर एक रॉयल टाइटल्स एक्ट आएगा 1876 में।
और इसके माध्यम से जो क्वीन विक्टोरिया थी उस समय की, इनको क्या बना दिया गया था? एम्प्रेस ऑफ इंडिया बना दिया गया था, घोषित कर दिया गया था भारत की साम्राज्ञी। 1876 के रॉयल टाइटल्स एक्ट के द्वारा ये किया गया। और ये इतनी लिटिल सोच के थे कि ये सिर्फ अंग्रेजों की ही, अंग्रेजों को ही बढ़ावा देने में और अंग्रेजों को ही बेनिफिट हो इसी के चक्कर में पड़े रहे। तो पहले तो इन्होंने इनके समय पर रॉयल टाइटल्स एक्ट आया, उसके बाद इन्होंने भारत में ही दिल्ली दरबार आयोजित किया 1877 में। इनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा था कि भारत में इतने सारे फेमाइंस आए हैं और लोगों की मृत्यु हो रही है, उससे इनको कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा था और ये सारा पैसा इन चीज़ों में खर्च कर रहे थे। तो ये 1876 में हुआ, फिर दिल्ली दरबार आयोजित किया 1877 में, और हम देखते हैं इसी समय पर 76 से 78 के बीच में ग्रेट फेमाइन आता है और इसकी वजह से फिर फेमाइन कमीशन कॉन्स्टिट्यूट किया गया। और स्ट्रेची आयोग, आपने स्ट्रेची कमीशन पढ़ा होगा जिसका संबंध फेमाइन से है, वो इसी फेमाइन के आने के परिणाम स्वरूप किया गया था, क्योंकि अब इतना प्रेशर पड़ गया था इनके ऊपर कि ये कुछ कर ही नहीं रहे हैं, ये सिर्फ अंग्रेजों की आवभगत में लगे हुए हैं। तो फाइनली इनको 1878 में स्ट्रेची कमीशन गठित करना पड़ा। हालांकि वो उस, उसके जो भी रिकमेंडेशंस वगैरह थे ना ही इतने फायदेमंद थे और ना ही इन्होंने ऐसा कोई स्टेप उठाया। और अब इनका काफ़ी बुराई भी होने लगी थी, लोग इनको काफ़ी इनके खिलाफ आवाज़ उठा रहे थे, तो इन्होंने कहा कि चलो प्रेस के द्वारा आवाज़ उठाई जा रही है तो प्रेस पर ही बंदिशें लगा दो। और इसीलिए ये क्या लेकर आते हैं, वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट 1878 का। और इन्हीं के समय 1878 में एक और एक्ट आता है, वो है आर्म्स एक्ट। इसके अंतर्गत क्या किया गया था कि जो आर्म्स हैं वो जो यूरोपियंस होंगे वो तो बिना लाइसेंस के लेकर आर्म्स को घूम सकते हैं विदाउट लाइसेंस, लेकिन जो इंडियंस होंगे उनको अगर आर्म्स का परचेज करना है, मैन्युफैक्चर करना है, सेल करनी है या फिर अपने पास रखना है तो उनको लाइसेंस लेना पड़ेगा। तो एक तरीके से साफ-साफ ये डिस्क्रिमिनेशन किया गया था। उसके बाद इनके समय पर सेकेंड एंग्लो अफगान वॉर हुआ 1878 से 80 के बीच में। कल मैंने आपको बताया था ए से एंग्लो अफगान वॉर और ए से ऑकलैंड, एमहर्स्ट नहीं ऑकलैंड। ऑकलैंड के समय पर पहला हुआ था और दूसरा किसके समय पर हुआ है, लॉर्ड लिटन के समय पर। और ट्रीटी ऑफ गंडमक इनके समय पर होती है आखिरी चीज। तो फिलहाल हम सारी चीजों को इनकी लर्न कैसे रखेंगे, याद कैसे रखेंगे इनके समय पर जो जो हुआ है। तो सबसे पहले याद रखना है कि इन्होंने अंग्रेजों के आओ भगत में सारा पैसा खर्च किया, इन्होंने रॉयल टाइटल्स एक्ट लेकर आए 76 का, उसके बाद इन्होंने दिल्ली दरबार भी ऑर्गेनाइज किया 1877 में। 3 दिल्ली दरबार हुए बेसिकली, और ये इनके समय पर जो आयोजित किया गया था वो पहला था, ठीक है। उसके बाद दूसरे जो होंगे वो एक अठहत्तर, ये तो हो गया हमारा 1877 में, उसके बाद होगा एक 1903 में और एक होगा 1911 में। एक तरह से ये एक सेरेमनी होती थी जो दिल्ली में आयोजित की जाती थी और ब्रिटेन के जो रानी महारानी होती थी वो यहाँ पर आकर विजिट करती थी और उनकी
आओ भगत होती थी, ठीक है। तो ये हमारा 77 में हुआ पहला दिल्ली दरबार, दूसरा 1903 में होगा और तीसरा होगा 1911 में। तो इन्होंने जब इधर ही इनका ध्यान रहा और उसी समय पर भारत में क्या हो गया, फेमाइन पड़ गया छिहत्तर अठहत्तर का। उसके बाद इन्होंने कुछ किया नहीं, लेकिन फिर भी फाइनली प्रेशर में आकर इनको स्ट्राची आयोग, फेमाइन कमीशन एक 1878 में बनाना पड़ गया। और इन्होंने लोगों की आवाज़ दबाने के लिए क्या कर दिया, वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट लिया है 1878 का, और आर्म्स एक्ट भी लेकर आए क्योंकि ये लिटिल सोच के थे और इनको अपना डिस्क्रिमिनेशन दिखाना था, ठीक है। और इसके बाद इन्होंने इनके समय पर सेकेंड एंग्लो अफगान वॉर हुआ 1878 से 80 के बीच में, और उसी के साथ बाद इन्होंने 1879 में इसी के परिणाम स्वरूप ट्रीटी ऑफ गंडमक भी हुई थी, राइट। तो अब आपको इनसे संबंधित जो ये पॉइंट्स हैं वो याद रहेंगे। फिर हम देखते हैं लॉर्ड रिपन। देखिए अब इतनी ज़्यादा लिटिल सोच वाले इंसान के बाद कुछ थोड़ा सा ठीक व्यक्ति आते हैं, वो है लॉर्ड रिपन। इन्होंने क्या किया, इनके समय पर आता है पहला फैक्ट्री एक्ट। पहला फैक्ट्री एक्ट के माध्यम से क्या किया गया, तो इस एक्ट के माध्यम से क्या प्रयास किया गया था, फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट के माध्यम से कि जो भी वर्किंग कंडीशंस हैं लेबर्स की उसको थोड़ा इंप्रूव किया जा सके। तो ये थोड़े से अच्छे थे इसलिए इन्होंने थोड़े इंप्रूवमेंट अच्छे काम किए। तो फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट 1881 का इन्हीं के समय पर आया। उसके बाद क्या आता है, negotiable instruments act. Negotiable instruments act इसमें क्या था, ये बेसिकली डिफाइन करता है प्रोमिसरी नोट्स को, बिल्स ऑफ एक्सचेंज और चेक्स वगैरह को डिफाइन करता है। और ये अभी भी नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट अभी भी चलता आ रहा है और इसके माध्यम से जो भी चेक बाउंस होगी तो क्या पेनाल्टीज वगैरह होंगी वो सब डिफाइन किया गया था। तो कुल मिलाकर आपको याद रखना है ये कब आया था नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट 1881 में। और जो वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट लाया गया था लिटन के द्वारा, उसको इन्होंने हटा दिया, रिपील कर दिया 1882 में। और इनके समय पर एक इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी भी होती है 1883 में। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार पूछा जाता है कि इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी क्या है, तो वो देख लेते हैं थोड़ा सा। ये बेसिकली एक बिल लाया गया था जो एक्ट में नहीं बदल पाया क्योंकि इसका काफ़ी ज़्यादा विरोध हो गया था। तो इसमें क्या कहा गया था कि जो इंडियन मजिस्ट्रेट्स होंगे वो भी ब्रिटिश, ब्रिटिश और जो यूरोपियन सब्जेक्ट्स होंगे, जो ब्रिटिश और यूरोपीय लोग होंगे, उनके जो केसेस हैं उनको सुन सकते हैं, ठीक है। तो ये इन लोगों को पसंद नहीं आया। इन्होंने कहा इंडियंस को ये लोग इतना नहीं समझते थे कि इनके केसेस को इंडियन जजेस भी इंडियन मजिस्ट्रेट्स केवल अकेले बैठकर सुने। तो इसका काफ़ी ज़्यादा विरोध हुआ और इसीलिए ये इल्बर्ट बिल नहीं ला, लाया जा सका था। और ये 1883 में आया था लॉर्ड रिपन के समय पर। गवर्न, गवर्नमेंट का रेजोल्यूशन आया था लोकल सेल्फ गवर्नमेंट में 1882 पर, बयासी में। इसीलिए father of local self governance India में किसको कहा जाता है, लॉर्ड रिपन को कहा जाता है। और education commission sir William Hunter के अंतर्गत आया था 1882 में ही। और पहला पूर्ण सेंसस जो करवाया गया था, ये कब करवाया गया था, पहला पूर्ण जनगणना जो हुई थी ये हुई थी 1881 में, और पहला फेमाइन कोड लाया गया था अठारह में। तो इनको हम कैसे याद रख सकते हैं? देखिए, तो बेसिकली लॉर्ड रिपन के समय पर हमको जो अंग्रेजों की नीतियां दिख रही थी उसमें थोड़ा सा फ्लिप आया था। ठीक है, तो ये एक ट्रिक बता रही हूँ मैं आपको। फ्लिप आया था, इसका मतलब उन्होंने क्या किया, एफ से वो लेकर आते हैं पहला फैक्ट्री एक्ट 1881 का और एक फेमाइन कोड आता है, ये दो पॉइंट्स हो गए। उसके बाद एल से लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के लिए रेजोल्यूशन लाते हैं 1882 में। ठीक है, उसके बाद आई से इल्बर्ट बिल आता है इनके यहाँ, इनके कारण में ही, और पी से क्या होता है, जो प्रेस एक्ट था उसको इन्होंने रिपील कर दिया। ठीक है, तो ये फ्लिप से आप चीजें लर्न कर सकते हैं कि रिपन के समय पे थोड़ा सा फ्लिप देखने को मिला। उसके अलावा दो तीन चीजें और रटनी होंगी। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881 का, इसको भी आप इल्बर्ट बिल और इंस्ट्रूमेंट एक्ट को थोड़ा सा आई से ही रिलेट कर सकते हैं अगर चाहे तो। और साथ में एजुकेशन कमीशन आया था सर विलियम हंटर के समय पर 1882 में, और कंप्लीट सेंसस हुआ था। एजुकेशन और सेंसस वाला एक्स्ट्रा पॉइंट्स हैं जो आपको याद रखने पड़ेंगे। ये सब होता है लॉर्ड रिपन के समय पर 1880 से 84 के बीच में। तो ये चले गए, तो रिपन के बाद, रिपन थोड़े अच्छे थे तो उनके बाद कौन आया, एक डफर आदमी आया, डफरिन। इनके समय पर क्या हो गया, इंडियन नेशनल कांग्रेस को स्टैब्लिश कर दिया गया था 1885 में। इनका कार्यकाल क्या था, 1884 से 88 के बीच में। और बंगाल टेनेंसी एक्ट जो है ये इन्हीं के समय पर आता है 1885 में। इससे पहले हमने देखा था जॉन लॉरेंस के समय पर टेनेंसी एक्ट आएंगे पंजाब और अवध में। जॉन लॉरेंस के समय पर टेनेंसी एक्ट कहां पर आएंगे, 1868 में आए थे पंजाब और अवध में, और बंगाल में बाद में आया 1885 में। तो ये याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसके बाद थर्ड एंग्लो बर्मीज वॉर जो है ये 1885 में इनके समय पर हुआ, और 1886 में बर्मा को प्रोविंस बना दिया गया था इंडिया का, और रंगून को बना दिया गया था इसकी कैपिटल। और इसके बाद जो 1935 में आता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, उसके माध्यम से फिर बर्मा को सेपरेट कर दिया गया था। तो ये 1886 में मिल गया था लॉर्ड डफरिन के समय पर। तो इनके समय पर कांग्रेस एस्टैब्लिश हुई, बंगाल में टेनेंसी एक्ट आया और बर्मीज वॉर हुआ, और उसके बाद बर्मा को इन्होंने अपने में मिला लिया। बर्मीज वॉर हुआ और इन्होंने बर्मा को मिला लिया, थर्ड बर्मीज वॉर था। ये हो गया लॉर्ड डफरिन के समय पर। तो डफर के बाद क्या हुआ, थोड़ा सा डाउन देखने को मिला हमको, और कौन आते हैं, लैंसडाउन। और एज ऑफ कंसेंट एक्ट आता है। ये जो एज ऑफ कंसेंट एक्ट है 1891 का, ये कई बार पूछा गया है, याद रखिएगा। एज ऑफ कंसेंट एक्ट 1891 को पास किया गया था और इसके माध्यम से जो बालिकाएं होती थी, लड़कियां होती थी, उनकी आयु की एज कर दी गई थी 12 वर्ष। ठीक है, कि विवाह होगा वो
बारह वर्ष की जब हो जाएगी लड़की तभी हो सकेगा, उससे पहले उसका विवाह नहीं किया जाएगा। तो ये एज ऑफ कंसेंट एक्ट के माध्यम से किया गया। इसके बाद इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे का इन्हीं के समय पर आया। इनका टाइम पीरियड अठारह सौ अट्ठासी से चौरानवे के बीच में था। और दस साल बाद एक और फैक्ट्री एक्ट आया, तो इन्हीं के समय पर आएगा क्योंकि अठारह सौ इक्यानवे में यही थे। और ड्यूरेंट कमीशन डाउन के समय पर ही ड्यूरेंट कमीशन बनाया गया। 1893 में इंडिया और अफगानिस्तान के जो बॉर्डर डिसाइड करना था इंडिया अफगानिस्तान का, उसके लिए ये कमीशन बनाया गया था। ठीक है, तो ये पॉइंट्स याद रखिएगा। क्या क्या हुआ, एज ऑफ कंसेंट एक्ट आया, इंडिया काउंसिल्स एक्ट आया, सेकंड फैक्ट्री एक्ट आया, ये तीन एक्ट आ गए और ड्यूरेंट कमीशन को अपॉइंट कर दिया गया कि इंडिया और अफगानिस्तान उनका जो बॉर्डर है उसको निर्धारित करो। तो ये डाउन के बाद 1894 से 99 के बीच में अब आते हैं लॉर्ड एल्गिन। ये एक एल्गिन इनसे पहले भी आएंगे, वो कब आए थे? लॉर्ड कैनिंग के बाद आए थे एक वर्ष के लिए अठारह सौ बासठ से तिरसठ के लिए। ठीक है, ये आए थे लॉर्ड एल्गिन और उसके बाद ये आएंगे दूसरे एल्गिन। इनका कार्यकाल क्या था? नाइनटीन, एटीन नाइंटी फोर से 1899 के बीच में। ठीक है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पर बता दिया है ताकि आप दोनों का कंपैरिजन कर लेंगे तो कंफ्यूज नहीं होंगे। इनके समय पर भी फेमाइन आएंगे, अठारह सौ छियानवे और सत्तानवे का काफी भीषण अकाल आया था। और इसके बाद ही इनके समय पर रामकृष्ण मिशन स्टैब्लिश हुआ था स्वामी विवेकानंद के द्वारा बेलूर मठ में अठारह सौ सत्तानवे में स्वामी विवेकानंद ने इसको स्टैब्लिश किया था। ये प्रश्न भी कई बार पूछा गया है कि ये कहाँ पर बेलूर मठ में अठारह सौ सत्तानवे में स्थापित हुआ था। और अठारह सौ सत्तानवे में ही असासिनेशन होता है, एक ब्रिटिश ऑफिशियल थे रैंड, ये महाराष्ट्र में थे और इनको चापेकर बंधुओं के द्वारा इनकी हत्या कर दी जाती है। और ये हम देखते हैं कि जो इंडिया में रिवोल्यूशनरी मूवमेंट शुरू हुआ उसकी पहली लहर थी। ठीक है, और इसी के ऊपर काफी सारे आर्टिकल्स छपे थे जिसको लाला लाजपत राय ने छापा भी था और उनके ऊपर काफी सारे फिर केसेस चलेंगे। ठीक है, तो ये अठारह सौ सत्तानवे का जो ऑफिशियल रैंड की हत्या होती है चापेकर बंधुओं के द्वारा किसके समय पर होगी? लॉर्ड एल्गिन के द्वारा। इनके समय पर ये थोड़ी घटनाएं घटी। उसके बाद क्या हुआ?
आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि study for civil services के द्वारा 780 पेजेस का क्रैश कोर्स शुरू किया गया है, जो कि prelims 2023 के को फोकस में रखकर किया गया है, जो आपका 14 मई को होने वाला है। उसके लिए ये क्रैश कोर्स है स्पेसिफिकली, एंड इसको ज्वाइन कर कर आप डेफिनेटली अपने सिलेक्शन के चांसेस को बढ़ा सकते हैं। तो अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो तुरंत इसको ज्वाइन कर लीजिए और इन गिवन नंबर्स पर आप कांटेक्ट कर कर बाकी डिटेल्स की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
अब हम आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ।
फिर हम आगे देखते हैं लॉर्ड कर्जन पर आते हैं। लॉर्ड कर्जन का टाइम पीरियड क्या था? अब जब ये 20वीं शताब्दी की शुरुआत हो रही थी तो कौन थे हमारे यहाँ वाइसरॉय? लॉर्ड कर्जन थे 1899 से 1905 तक, ठीक है। और ये काफी होशियार व्यक्ति थे और इन्होंने ये ऐसे वाइसरॉय थे जिन्होंने भारत को काफी ज्यादा भारत के बारे में पढ़ा था, ठीक है। तो ये प्रश्न भी पूछा गया है कि वो कौन से वाइसरॉय थे जिन्होंने भारत के बारे में काफी ज्यादा अध्ययन किया था, तो वो लॉर्ड कर्जन थे। तो फेमाइन समय समय पर आते रहते थे, ठीक है, क्योंकि इतनी ज्यादा परिस्थितियां बुरी थी। तो फेमाइन आता है 1899 का, 1900 के समय इनके समय पर, और फिर ये डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर बनाएंगे 1901 में। उसके बाद ये agricultural research institute Pusa Bihar में एस्टैब्लिश करेंगे 1905 में। एक आपने इससे पहले देखा था कि लॉर्ड मेयो के समय पर, लॉर्ड मेयो के समय पर हम एक एग्रीकल्चर का और कॉमर्स का डिपार्टमेंट देखते हैं। किसका देखते हैं? डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर और कॉमर्स। और इनके समय पर एक डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर अलग से 1901 में इन्होंने एस्टैब्लिश किया और एक ही एग्रीकल्चर से संबंधित रिसर्च इंस्टीट्यूट पूसा बिहार में एस्टैब्लिश किया 1905 में। और इन्होंने पार्टीशन ऑफ बंगाल लेकर आए, क्योंकि पार्टीशन के पीछे आपको पता है कारण ये था कि ये जो बंगाल में रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज बढ़ रही थी, लोगों में awareness बढ़ रही थी, नेशनलिस्टिक फीलिंग्स बढ़ रही थी, उसके विरोध में ये लेकर आए थे। लेकिन इन्होंने, इन्होंने रीजन क्या दिया था? एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन दिया था कि बंगाल का जो क्षेत्र है वो काफी बड़ा है और जिसकी वजह से बंगाल में एडमिनिस्ट्रेशन प्रॉपर नहीं हो पाता, इसीलिए बंगाल को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दो। वर्तमान का बांग्लादेश भी उस समय के बंगाल में सम्मिलित था। तो इन्होंने पार्टीशन ऑफ बंगाल की घोषणा की थी 1905 में और उसी के परिणाम स्वरूप स्वदेशी मूवमेंट आता है और उसको फिर वो काफी, उसमें काफी सारी घटनाएं घटेंगी, उसको हम यहाँ पर नहीं डिस्कस कर रहे हैं। लेकिन अगर आप इस तरह से कहानी से याद रखेंगे तो जो क्रोनोलॉजिकल इवेंट्स आते हैं जो कई बार पूछे जाते हैं वो आपके गलत नहीं होंगे। इसके साथ ही इन्होंने क्या किया था, इन्होंने अपॉइंट की थी कुछ सारी कमीशन, जैसे कि एक कमीशन था रैले कमीशन, और उसके बाद इंडियन यूनिवर्सिटीज एक्ट जो था वो पास हुआ था इसी कमीशन के रिकमेंडेशन के परिणाम स्वरूप, ठीक है। और इनके समय पर ही हम देखते हैं कि एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स प्रिजर्वेशन एक्ट 1904 में लाया गया था, यानी कि प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम 1904 आया था। इसके अलावा इनके समय पर क्या-क्या हुआ वो भी देखते हैं। इनके समय पर सेकेंड दिल्ली दरबार आयोजित हुआ। इससे पहले हमने देखा था लॉर्ड लिटन के समय पर हुआ था 1877 में, और दूसरा 1903 में हुआ, और तीसरा कब होगा 1911 में। फिर हम देखते हैं इन्होंने एक पुलिस कमीशन अपॉइंट किया था सर एंड्रयू फ्रेजर के अंतर्गत 1902 में।
नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस जो था वो इन्होंने क्रिएट किया 1901 में। इनको काफी ज्यादा जानकारी थी, इन्होंने भारत के बारे में अध्ययन किया था, तो इनको लगा कि नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में एक प्रोविंस क्रिएट करना अब आवश्यक हो गया है, इसलिए इन्होंने क्रिएट किया। और मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि स्वदेशी मूवमेंट पार्टीशन ऑफ बंगाल के बाद चला था, इनका कार्यकाल खत्म हो गया था, उसके बाद ये पार्टीशन ऑफ बंगाल के परिणाम स्वरूप ही मूवमेंट चलता रहा था। बनारस हिंदू गर्ल्स स्कूल जो था वो एनी बेसेंट के द्वारा 1904 में स्टैब्लिश किया गया था इन्हीं के समय पर। और इनिशियली जो स्कूल था इसको कन्या विद्यालय कहा जाता था। और 1915 में क्या हुआ था, जो सेंट्रल हिंदू बॉयज स्कूल था उसी में इस गर्ल्स स्कूल को मिला दिया गया था और बनारस हिंदी यूनिवर्सिटी जो थी, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, उसी में इस कन्या स्कूल को भी मर्ज कर दिया गया था। इनके समय पर एक यंग हस्बैंड एक्सपेडिशन भेजा गया था तिब्बत में, 1903 और 4 के बीच में ये भेजा गया था। तो बस ये याद रखिएगा, यंग हस्बैंड एक्सपेडिशन तिब्बत में भेजा गया था, किसके कार्यकाल में? लॉर्ड कर्जन के कार्यकाल में 1903 से 4 के बीच में। तो अब इनकी जो चीजें हैं उनको हम लर्न कैसे करेंगे वो देख लेते हैं। सबसे पहले सबसे पहले जो चीज याद रखनी है वो ये कि इन्होंने एक डिपार्टमेंट एग्रीकल्चर के लिए बनाया और एक, एक एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट बनाया पूसा बिहार में। डिपार्टमेंट 1901 में बनाया और ये इंस्टीट्यूट 1905 में बनाया। ये दो पॉइंट्स हो गए। उसके बाद इन्होंने कई सारी कमीशंस अपॉइंट किए जो एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। तो ये एग्रीकल्चर से संबंधित दो काम करने के बाद इन्होंने क्या कर दिया था, फेमाइन पर एक कमीशन लेकर आए थे, मैकडोनल्ड कमीशन, और उसके बाद रैले कमीशन किस पर लेकर आए थे, इंडियन यूनिवर्सिटीज एक्ट पर। ठीक है, तो ये 1900 में इन्होंने मैकडोनल्ड कमीशन को अपॉइंट किया था और 1902 में इन्होंने रैले कमीशन आया था इंडियन यूनिवर्सिटीज एक्ट 1904 जिसके परिणाम स्वरूप बना था। उसके बाद हम एक और देख लेते हैं जो इन्होंने कमीशन अपॉइंट किया था। तो ये दो कर दिए थे, एक फेमाइन के लिए किया था, एक यूनिवर्सिटीज के लिए किया था और तीसरा किया था पुलिस के लिए। पुलिस कमीशन इन्होंने अपॉइंट किया था और ये किसके अंतर्गत किया था, 1902 में सर एंड्रयू फ्रेजर के अंतर्गत। फेमाइन वाला मैकडोनल्ड के अंतर्गत, यूनिवर्सिटी वाला रेले के अंतर्गत और पुलिस वाला एंड्रयू फ्रेजर के अंतर्गत। इनको याद रखिएगा क्योंकि बहुत बार पूछा गया है। ठीक है, तो ये हमने देख लिए कमीशन जो इनके समय पर अपॉइंट हुए थे। अब हम वापस चलते हैं। तीन कमीशन हमें तीनों याद हो गए, एग्रीकल्चर वाला पॉइंट याद हो गया, पार्टीशन का इन्होंने अनाउंसमेंट किया था वो पता है, वो आसान पॉइंट है। इसके साथ ही मैंने आपको बताया इनको भारत के बारे में थोड़ी जानकारी थी, तो इन्होंने क्या किया कि इनको, इन्होंने सोचा कि जो भी मॉन्यूमेंट्स हैं, एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स, उनको प्रिजर्व कर दिया जाए। तो उसी के लिए फिर ये 1904 में ये एक एक्ट लेकर आएंगे। तो ये पॉइंट भी हम ऐसे कहानी से लर्न कर सकते हैं। उसके बाद इन्होंने दिल्ली दरबार भी आयोजित किया था 1903 में, ये हमने देख लिया है। नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस इन्होंने 1901 में बना दी थी। 1901 में इन्होंने नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस बनाई और इन्होंने 1904 में एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स प्रिजर्वेशन एक्ट लेकर आए। ये दो काम किए इनकी भारत की जानकारी की वजह से। और ये स्वदेशी मूवमेंट, ये हमें पता है पार्टीशन ऑफ बंगाल के परिणाम स्वरूप हुआ। और इनके समय पर एक चीज क्या हुई थी, एनी बेसेंट ने 1904 में एक गर्ल्स कॉलेज बना दिया था जो आगे चलकर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के साथ मर्ज हो गया था। और अंत में जो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है यंग हस्बैंड एक्सपेडिशन, जो तिब्बत में भेजा गया था इन्हीं के समय पर 1903 से 4 के बीच में। तो इनसे संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो हमने एक बार देख लिए हैं। आई होप आपको ये लर्न भी हो गए होंगे। अब हम देखते हैं लॉर्ड मिंटो। अब लॉर्ड मिंटो 1905 से 10 के बीच में है, 5 साल का कार्यकाल है, आसान सा। और उसके बाद लेकिन आप एक चीज और रिकॉल कर पा रहे होंगे कि हमने एक लॉर्ड मिंटो और पढ़े हैं पहले। तो जब भी आपके सामने ये नाम आए दोबारा तो अब आपको याद करना होगा कि पहले वाले लॉर्ड मिंटो का कार्यकाल क्या था। ठीक है, तो पहले वाले लॉर्ड मिंटो कब आए थे? वो आए थे 1807 से 13 के बीच में। ठीक है, अठारह सौ, 1807 से 13 के बीच में आए थे। कल हमने डिस्कस किया था लॉर्ड मिंटो इस समय पर आए थे और इनके बाद फिर हेस्टिंग्स आए थे जो जल्दी हेस्टली 10 साल में काम कर कर चले गए थे। तो ऑलमोस्ट 100 साल बाद हमको दूसरे लॉर्ड मिंटो देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो इस तरह से आप याद रख सकते हैं। इनके समय पर जो लॉर्ड मिंटो थे, इनके समय पर इंडियन काउंसिल्स एक्ट 1909 आया था, जिसको मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स भी कहा जाता है। और इस समय पर हमें कांग्रेस में एक सूरत स्प्लिट देखने को मिलती है। अब ये वाली जो कहानी है इनके लोगों के समय पर जो भी हुआ ट्वेंटी सेंचुरी में, वो आपको थोड़ी याद होगी और इसके जो इवेंट्स हैं वो क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बहुत बार पूछे जाते हैं, तो इनको थोड़ा ध्यान दीजिएगा। सूरत स्प्लिट 1907 में हुआ, ठीक है, लेकिन कई बार पूछा गया है कि मुस्लिम लीग पहले बनी कि सूरत स्प्लिट पहले हुआ, तो मुस्लिम लीग जो है वो 1906 में पहले बन गई थी। ठीक है, आगा खान तृतीय और ख्वाजा सलीमुल्लाह के अंतर्गत 1906 में मुस्लिम लीग स्थापित हो जाती है और उसके बाद हम देखते हैं 1907 में सूरत स्प्लिट होता है। तो ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है, याद रखिएगा। और उसके बाद हम देखते हैं जब मुस्लिम लीग बन गई, उसके बाद अगले वर्ष सूरत स्प्लिट हो गया। सूरत स्प्लिट में क्या हुआ था, मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट जो थे वो उनमें आपस में बहस हो गई थी और एक्सट्रीमिस्ट ने कांग्रेस को छोड़ दिया था। ये सारे काम लॉर्ड मिंटो के समय पर हो रहे हैं। तो सबसे पहले लॉर्ड मिंटो के समय पर शुरुआत से चलते हैं, जो यहाँ पर सीक्वेंस में नहीं लिखा है लेकिन आप याद रखिएगा। सबसे पहले इनके समय पर क्या हुआ, कि मुस्लिम लीग बनी। उसके बाद 1906 में मुस्लिम लीग बनी 1905 में ही आए 6 में मुस्लिम लीग बनी, सात में कांग्रेस स्प्लिट हो गया, ठीक है, सूरत स्प्लिट हो गया कांग्रेस में। उसके बाद एक वर्ष इन्होंने वेट किया, फिर उन्होंने सोचा कि मुस्लिम लीग भी बन गई है, स्प्लिट भी हो गया है, तो क्यों ना रिफॉर्म्स लेकर आए। तभी ये फिर 1909 में मॉर्ले मिंटो के रिफॉर्म्स लेकर आते हैं। और इनके समय पर 1906 में जुगांतर रिवॉल्यूशनरी ग्रुप स्टैब्लिश हुआ था बंगाल में, ठीक है। और सत्येंद्र सिन्हा जो थे ये पहले इंडियन मेंबर बने थे जो वाइसरॉयज एग्जीक्यूटिव काउंसिल में अपॉइंट किए गए थे। ये किसके परिणाम स्वरूप हुआ था? इसी एक्ट में ये प्रोविजन था कि एक इंडियन को हम मेंबर बनाएंगे वाइसरॉय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल में। तो वो कौन थे पहले भारतीय? सत्येंद्र सिन्हा। ये लॉर्ड मिंटो के समय पर हुई चीजें। उसके बाद क्या एक दो चीजें और इंपॉर्टेंट हुई, इनके समय पर इंडियन प्रेस एक्ट आ गया 1910 में दोबारा, लॉर्ड रिपन ने हटा दिया था। उसके बाद फिर प्रेस से संबंधित हम देखते हैं कोई ऐसा एक्ट नहीं आया, लेकिन 1910 में फिर से लॉर्ड मिंटो के समय पर आया। और जमशेद जी टाटा ने टिस्को स्टैब्लिश कर दिया था, Tata iron and steel company 1907 में, वो इसी के समय पर लॉर्ड मिंटो के समय पर हो गई थी। विक्टोरिया मेमोरियल एक स्थापित हुआ था 1906 में, उसको उसका फाउंडेशन स्टोन भी इन्हीं के समय पर रखा गया। और न्यूज़पेपर एक्ट आ गया था 1908 में। तो ये थोड़ी जो चीजें लिखी हैं ये सीक्वेंस में नहीं लिखी हैं, लेकिन आप याद रखिएगा। फिर से मैं पूरा बता देती हूँ। सबसे पहले 1906 में क्या हुआ, मुस्लिम लीग स्टैब्लिश हो गई। फिर 1907 में सूरत स्प्लिट हो गया और उसके बाद 1909 में ये एक्ट लेकर आ गए। ये तीनों चीजें अलग हो गई। फिर हम देखते हैं कि 1906 में जुगांतर रिवॉल्यूशनरी ग्रुप स्टैब्लिश हुआ और उसके बाद 1907 में जमशेद जी टाटा ने टिस्को स्टैब्लिश कर दिया। 1908 में फिर हम देखते हैं, नहीं उससे पहले ही 1906 में एक चीज हो गई है विक्टोरिया मेमोरियल, और फिर 1908 में होता है न्यूज़पेपर एक्ट और 1910 में इंडियन प्रेस एक्ट। ठीक है, तो थोड़ा सा इसको सीक्वेंस में याद रख लीजिएगा। हम आगे बढ़ते हैं। लॉर्ड हार्डिंग, एक और लॉर्ड हार्डिंग अब आप पढ़ चुके हैं। मैंने क्या बताया था, लॉर्ड डलहाउजी के आने से पहले थोड़ी सी लॉर्ड डलहाउजी की नीतियां कैसी हैं, हार्ड हैं, तो उनसे पहले एक लॉर्ड हार्डिंग आए थे। ठीक है, तो हार्डिंग का जो कार्यकाल था वो क्या था, 1844 से 1848 तक, और इनका क्या कार्यकाल है, 1910 से 16 तक। ठीक, अब इनके बारे में देख लेते हैं। इनके समय पर तीसरा दिल्ली दरबार हुआ 1911 में। पहला कब हुआ था, 1877 में, फिर 1903 में, फिर 1911 में। बार बार मैं रिपीट कर रही हूँ क्योंकि मुझे पता है आपके पास रिवीजन का ज्यादा टाइम नहीं है। आप इस वीडियो के माध्यम से जितना ज्यादा लर्न कर सकेंगे उतना बेहतर होगा। और इनके समय पर क्या हुआ, जो पार्टीशन ऑफ बंगाल को घोषित किया गया था लॉर्ड कर्जन के द्वारा, उसको, उस विभाजन की जो घोषणा थी उसको इन्होंने खारिज कर दिया। ठीक है, देखिए यहाँ पर ये गलत लिखा हुआ है, 1911 में किंग जॉर्ज पंचम के द्वारा ये किया गया था, बंगाल के विभाजन की घोषणा को खारिज कर दिया गया था, वो यहाँ पर नहीं लिखा है तो ये सही कर लीजिएगा। ऐसा 1911 में हुआ। उसके बाद इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि अब हम अपनी जो कैपिटल है वो कलकत्ता से क्या कर देंगे, दिल्ली ले जाएंगे, क्योंकि दिल्ली सेंटर था और इन्होंने कहा दिल्ली को अब कैपिटल बनाएंगे। किसने कहा? लॉर्ड हार्डिंग ने। लेकिन हुआ क्या था कि इन जब ये कैपिटल ट्रांसफर कर रहे थे अपनी दिल्ली से कलकत्ता, तो इनके ऊपर बम से हमला हुआ। प्रयास किया गया था कि क्योंकि इस समय पर रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज होने लगी थी और प्रयास किया गया था कि लॉर्ड हार्डिंग की हत्या कर दी जाए, लेकिन Lord Hardinge was very hard और उनकी हत्या नहीं हो सकी और इनकी वाइफ और एक दो लोगों की, अन्य लोगों की हत्या कर दी गई, हो गई थी। तो वो कौन लोग थे जिन्होंने ये हमला किया था, ये देख लेते हैं। तो ये जो लॉर्ड हार्डिंग पर बम से हमला हुआ था, ये हुआ था 23 दिसंबर 1912 को। 23 दिसंबर 1912 को इनका प्रोसेशन जा रहा था दिल्ली में, तो रास बिहारी बोस के द्वारा इनके ऊपर हमला किया गया था। एक चीज याद रखिएगा, बम का संबंध है तो ये रास बिहारी बोस है, क्योंकि हमें रास बिहारी घोष और रास बिहारी बोस में बहुत कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैं आपको ट्रिक बता रही हूँ। जिन्होंने बम मारा था वो कौन थे? बोस थे। बी से बम और बी से बोस, तो इस तरह से हम इसको याद रख सकते हैं। तो 1912 में ये बम हत्याकांड का, हार्डिंग पर बम हत्याकांड होता है। इसको क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में काफी बार पूछा गया है, तो याद रखिएगा इस दिन ये हुआ था। ये कैपिटल ट्रांसफर की घोषणा के बाद ही इन्होंने ये प्रयास किया था। और 1912 में ही इन्होंने क्या किया, इन्होंने बंगाल को पार्टी-, का पार्टीशन कर दिया था, बिहार और उड़ीसा प्रोविंसेस बना दिए गए थे 1912 में। और इन्हीं के समय पर वर्ल्ड वॉर जो प्रथम है वो शुरू हो गया था 1914 से 18 तक जो चला था, ठीक है। और इनके समय पर कामागाटा मारू इंसिडेंट होता है। इस इंसिडेंट में क्या होता है बेसिकली, इस इंसिडेंट में देखिए कामागाटा मारू था क्या, ये क्वेश्चन पूछा गया है कि कामागाटा मारू क्या था। तो ये बेसिकली जापानीज शिप थी, ठीक है, जापान की शिप थी। और क्या हुआ था, एक व्यक्ति था गुरदीत सिंह, उन्होंने इस कामागाटा मारू शिप से वो गए कई सारे लोगों को लेकर, लगभग 376 लोगों को लेकर गए कनाडा। लेकिन वहां पर ऐसे रूल्स बना दिए गए थे कि वहां पर इलीगल उनको घोषित कर दिया गया, उनको कहा गया कि ये लोग इलीगल इमिग्रेंट्स हैं और उनको एंट्री नहीं दी गई। वहां पर काफी महीनों तक ये शिप खड़ा रहा, लेकिन लोगों को वहां पर उतरने नहीं दिया गया। इसी के लिए एक शोर कमेटी भी बनाई गई थी वहां पर कि इन पैसेंजर्स के जो भी हित थे उनके लिए लड़े, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। और कुल मिलाकर एक दो महीने के बाद ये वापस आ जाते हैं भारत में। और भारत में जब ये शिप आती है तो बजबज बंदरगाह था कलकत्ता में, वहां पर ये लोग पहुंचते हैं और वहां पर इन लोगों के बीच में झड़प भी हो जाती है ब्रिटिशर्स के साथ। तो ये जो इसमें क्वेश्चंस के जो पॉइंट है वो मैंने बता दिए हैं। कामागाटो मारू क्या था, जापानीज शिप थी। गुरदीत सिंह गए थे कनाडा के कनाडा में पहुँचे थे और लेकिन वहाँ पर लोगों के साथ उनको उतरने नहीं दिया गया था और इससे संबंधित जो कमेटी बनी थी वो शोर कमेटी थी। और जब ये भारत वापस आते हैं तो कौन सी, कहाँ पर, कौन से बंदरगाह पर पहुँचते हैं? बजबज बंदरगाह कलकत्ता में, ठीक है। तो ये 1914 का इंसिडेंट है। उसके बाद हम देखते हैं 1914 में ही मैकमोहन बॉर्डर लाइन बनाई गई थी इंडिया और चाइना के बीच में। 1914 में इसका, इसके निर्धारण के लिए मैकमोहन को ज़िम्मेदारी सौंपी गई थी। फिर गदर म्यूटिनी 1915 में होती है। गदर म्यूटिनी क्या है अब? तो वर्ल्ड वॉर वन शुरू होने के बाद ये जो फॉरेन लैंड में जो भी रिवॉल्यूशनरी लोग थे उन्होंने एक गदर नाम की पत्रिका चलाई थी, ठीक है। उसी के बाद हम देखते हैं गदर नाम की पत्रिका से इन्होंने लोगों को जागरूक करने की कोशिश करी और बाद में इन लोगों ने अंडरग्राउंड वे में रिवॉल्यूशनरी एक्टिविटीज को बढ़ावा दिया और वही गदर म्यूटनी कहलाती है। ये कब होता है इंसिडेंट? 1915 में। ये क्वेश्चन क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में बहुत बार पूछा गया है, इसलिए इसको थोड़ा ध्यान से देखते हुए चलिएगा, बाकी ज्यादा डिटेल में हम इनकी नहीं जाएँगे। और इसी समय पर हम देखते हैं कि गांधी जी भारत आ जाते हैं साउथ अफ्रीका से 1915 में और हिंदू महासभा मदन मोहन मालवीय के द्वारा 1915 में ही स्थापित की गई थी और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी 1916 में बनाई गई थी। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी बेसिकली अठारह सौ अट्ठानवे में एनी बेसेंट के द्वारा स्थापित की गई थी और जिसको मदन मोहन मालवीय के द्वारा एक तरह से इसका नाम चेंज कर कर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी कर दिया गया था 1916 में, ठीक है। तो एक बार जल्दी से देख लेते हैं इनके समय पर क्या-क्या हुआ। इन्होंने सबसे पहले दिल्ली दरबार आयोजित किया 1911 में और इन्होंने कहा जो जब दिल्ली दरबार के किंग जॉर्ज फाइव भारत में आए तो इन्होंने एनलमेंट कर दिया, यानी कि खारिज कर दिया जो भी ब्रिटिश, जो बंगाल का पार्टीशन घोषित किया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा। उसके बाद इन्होंने कहा कि चलो अभी सब तो कर दिया है, अब हम अपनी कैपिटल है उसको चेंज कर देते हैं। 1911 में इन्होंने कहा, लेकिन उन्नीस सौ, दिसंबर 1912 में, 23 दिसंबर 1912 में जब ये कर रहे थे तो बॉम्ब इनके ऊपर फेंक दिया गया था रास बिहारी बोस के द्वारा, तो हार्डिंग बम कांड वो देखा गया। उसके बाद जिसमें इनकी मृत्यु नहीं हुई थी। और इन्होंने 1912 में ही क्या किया था, बंगाल को बिहार और उड़ीसा प्रोविंसेस को भी बना दिया था बंगाल से। और वर्ल्ड वॉर वन शुरू हो गया था 14 से 18 के बीच में इनके समय पर। उसके बाद 1914 में हम देखते हैं कि कामागाटा मारू इंसिडेंट होता है और 1914 में कामागाटा मारू इंसिडेंट के बाद 1915 में गदर म्यूटिनी होती है और 1915 में ही गांधी जी वापस आ जाते हैं और मदन मोहन मालवीय के द्वारा हिंदू महासभा को स्टैब्लिश कर दिया जाता है और बीएचयू भी 1916 में स्टैब्लिश हो गया। तो ये सारे इंसिडेंट्स थे जो हुए थे और बीच में 1914 में ही मैकमोहन बॉर्डर लाइन को बनाने के लिए इनको ज़िम्मेदारी दी गई थी इंडिया और चाइना के बीच में मैकमोहन बॉर्डर लाइन बना दी गई थी। तो ये सारे इंसिडेंट्स हैं जो आपको याद रखने होंगे एक सीक्वेंस में। पहले कामागाटा मारू, फिर गदर म्यूटिनी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं लॉर्ड चेम्सफोर्ड 1916 से 21 के बीच में आते हैं ये। इनके समय पर क्या हुआ? होम रूल मूवमेंट शुरू किया गया था, जिसको हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तिलक और एनी बेसेंट के द्वारा 1916 में। और इसी समय पर पहली विमेन्स यूनिवर्सिटी पुणे में स्थापित की गई थी डी के कर्वे के द्वारा 1916 में। धोंडो केशव कर्वे, डी के कर्वे नाम याद रखिएगा 1916 में फ़र्स्ट विमेन्स यूनिवर्सिटी पुणे में स्थापित की गई थी। उसके बाद लखनऊ पैक्ट भी होता है 1916 में। लखनऊ पैक्ट में क्या हुआ था? बेसिकली जो हमने 1907 में देखा था, सूरत स्प्लिट हो गया है। ठीक है, कांग्रेस में मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट जो थे, मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट्स वो अलग अलग हो गए थे। इस समय पर क्या हुआ कि उनको मिला दिया गया, उनसे कहा चलो उनका जो भी कंफ्यूजन थे, जो भी उनके बीच में बातें थी, उनको सॉल्व कर दिया गया और दोनों लोगों को जोड़ दिया गया कांग्रेस में। साथ में इंडियन नेशनल कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच में भी थोड़ा समझौता कराने का प्रयास किया गया। तो ये लखनऊ पैक्ट हुआ 1916 का और इसमें इसको हेड किसने किया था इस सेशन को? इसको हेड किया गया था अंबिका चरण मजूमदार के द्वारा इसको हेड किया गया था। ये जो लखनऊ पैक्ट हुआ था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, लखनऊ सेशन हुआ था 1916 में, उसी को लखनऊ पैक्ट कहा जाता है। इसके बाद ये आपको इंसिडेंट्स पता है, महात्मा गांधी आ गए थे और उसके बाद उन्होंने ये जो चंपारण सत्याग्रह किया, उसके बाद अहमदाबाद मिल स्ट्राइक और उसके बाद खेड़ा सत्याग्रह जो हुए, इनका सीक्वेंस आपको पता है, हम ऑलरेडी कर चुके हैं। फिर अगस्त डिक्लेरेशन आता है 1917 में, उसके बाद सैडलर यूनिवर्सिटी कमीशन यानी कि कलकत्ता कमीशन भी फॉर्म हुआ था 1917 में। तो ये सारे पॉइंट्स हुए। गांधी जी आ चुके थे और उसके बाद 1916 में होम रूल मूवमेंट शुरू हुई। फिर 1916 में ही पैक्ट करवा दिया गया कि भैया मुस्लिम लीग और कांग्रेस साथ में आ जाए और कांग्रेस के अंतर्गत जो विभाजन था वो भी दूर हो जाए। और 1916 में ही पहली यूनिवर्सिटी पुणे में महिलाओं के लिए शुरू कर दी गई। फिर गांधी जी आ चुके थे तो इन्होंने 1917 से अपने जो कैंपेन्स थे, जो मूवमेंट्स थे, वो शुरू कर दिए। अगस्त डिक्लेरेशन 1917 में आ गया और Sadler university commission, Calcutta commission को भी फॉर्म कर दिया गया। ये सारी चीजें हम देखते हैं कि हुई लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय पर। और क्या क्या हुआ उसके बाद जब ये सब हो गया तो चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स आती हैं 1919 में। चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक एक ही चीज है, ये अलग अलग लिखा हुआ है लेकिन एक ही चीज है ये। फिर क्या देखते हैं हम, देखिए, अब ये जो इंसिडेंट्स हैं इनको आपने डिटेल में पढ़ा होगा और इनकी डिटेल अगर हम देखेंगे तो एक ही पॉइंट में बहुत ज्यादा समय लग जाएगा, तो बस एक बार इनकी थोड़ी सीक्वेंस समझते हुए चलेगा क्योंकि इसकी क्रोनोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आ गया और उसके बाद हम देखते हैं कि रॉलेट एक्ट आता है, जिसको काला कानून भी कहा जाता है क्योंकि इसमें किसी भी वार्निंग के बगैर किसी को भी कहीं से भी गिरफ्तार कर लिया जा सकता था। तो इसके परिणाम स्वरूप लोगों ने आवाज उठाई, आवाज उठाई तो लोगों ने सत्याग्रह करने का प्रयास किया। गांधी जी ने कहा हम सत्याग्रह करेंगे, तो उसी समय पर जलियांवाला बाग हत्याकांड कर दिया गया। जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में होता है, अप्रैल 1919 में। तो ऐसी सिचुएशन, ऐसी परिस्थितियों के बाद गांधी जी बहुत ज्यादा परेशान हो गए और उन्होंने कहा कि अब हमको एक बड़ा मास मूवमेंट लाना पड़ेगा जिससे कुछ मेजर चेंजेस ला सकें और अंग्रेजों को भारत से भगा सकें। तो उसके लिए पहला गांधी जी का मूवमेंट आता है 1920 से 22 के बीच में, जिसको नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट कहते हैं। और इसी समय पर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी जो है उसकी फाउंडेशन हमको देखने को मिलती है 1920 में। ठीक है, सर सैयद अहमद खान इसको स्टैब्लिश कर चुके थे, लेकिन अब इसको अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से 1920 में हम स्टैब्लिश होता हुआ देखते हैं। फिर 21 में हम क्या देखते हैं, हम देखते हैं कि imperial bank of India establish होती है। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया 1921 में स्टैब्लिश होगी और आगे चलकर यही इंपीरियल बैंक जो है वो एसबीआई कहलाएगी। ठीक है, जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया है वर्तमान की, वो कौन है? यही इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया जो 1921 में स्टैब्लिश हुई थी। तो ऐसे धीमे धीमे घटनाएं घटेंगी कि पहले ये रॉलेट एक्ट आया, फिर जलियांवाला बाग, फिर उसके बाद नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। ठीक है, फिर आ जाते हैं लॉर्ड रीडिंग। इनका कार्यकाल आपको याद होगा 1921 से 26 के बीच में होगा। इस समय पर रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा विश्व भारती यूनिवर्सिटी स्टैब्लिश की गई थी 1921 में। विश्व भारती यूनिवर्सिटी किसके द्वारा स्टैब्लिश की गई थी? रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा 1921 में। आपको पता है नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चालू हो चुका था और चौरी चौरा इंसिडेंट के कारण ही नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को गांधी जी के द्वारा विड्रॉ कर लिया गया था। तो ये चौरी चौरा इंसिडेंट इनके समय पर हुआ। उसके बाद जब चौरी चौरा इंसिडेंट हो गया और गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को वापस ले लिया, तो कांग्रेस के जो लोग थे उन्हीं में, उनकी जो सोच थी उन्हीं में हम देखते हैं कि दो तरह के गुट बन गए। कुछ लोगों को, कुछ लोगों ने कहा कि जैसा गांधी जी की नीतियां हैं, जो गांधी जी कहेंगे वैसा ही करेंगे, लेकिन कुछ लोगों ने कहा नहीं, हमको कुछ करना है, हम ऐसे शांति से नहीं बैठ सकते। तो दो गुट बन गए, नो चेंजर्स, जिन्होंने कहा हमें कोई चेंज नहीं चाहिए, जो गांधी जी कह रहे हैं वो चलता रहेगा। एक लोगों ने कहा प्रो चेंजर्स, कि हम चेंज को बढ़ावा देंगे, कुछ चेंज लाएंगे। तो उसी के परिणाम स्वरूप हम देखते हैं 1 जनवरी 1923 को क्या होगा, स्वराज पार्टी का गठन होगा। स्वराज पार्टी को कौन-कौन गठित करता है? सी आर दास और जवाहरलाल नेहरू। इन दोनों के द्वारा स्वराज पार्टी 1 जनवरी 1923 में गठित होती है। विद इन कांग्रेस ही इसका गठन किया गया था। ये फॉर्म होती है और ये कहती है कि जो इलेक्शंस होने वाले हैं उनमें हम पार्टिसिपेट करेंगे, हम ऐसे शांति से बैठने, बैठेंगे नहीं। ठीक है, तो ये होता है। आगे चलकर क्या देखते हैं हम, जो रेलवे बजट है उसको सेपरेट कर दिया जाता है, जो यूनियन बजट था उससे सेपरेट कर दिया जाता है। और ये सेपरेशन होता क्यों है? एक कमेटी आई थी एक्टवर्थ कमेटी, तो ये जो एक्टवर्थ कमेटी थी इसने रिकमेंड किया था कि तुम रेलवे बजट को सेपरेट कर दो। तभी इन लोगों ने जाकर फाइनली 1924 में रेलवे बजट को सेपरेट कर दिया था यूनियन बजट से। और क्या वर्तमान में भी रेलवे बजट सेपरेट है? नहीं, अब इन्होंने वापस हमारी सरकार ने इन दोनों को मर्ज कर दिया है। ऐसा 2016 तक चलता रहा था, 2017 से दोनों बजट फिर से मर्ज हो गए हैं, याद रखिएगा। उसके बाद जब गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट वापस ले लिया था तो रिवोल्यूशनरीज जो थे, जो एक तरह से नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में लग गए थे, उनको लगने लगा था कि कुछ स्कोप है, कुछ हो सकता है, लेकिन वापस ले लिया गया, उसको विड्रॉ कर लिया गया, तो उनकी जो आशाएं थी वो फिर से वो धूमिल हो गई। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने फिर से अपनी जो रिवोल्यूशनरी एक्टिविटीज थी उनको बढ़ावा दिया। उन्होंने कहा अब हम कुछ ऐसा काम कर कर अंग्रेजों को भगाएंगे। उसी के परिणाम स्वरूप एक एक्टिविटी होती है काकोरी ट्रेन रॉबरी, काकोरी लूट, ये 1955 में हुई, सॉरी 1925, सॉरी 1925 में हुई, ठीक है। ये काकोरी ट्रेन रॉबरी 1925 में होती है। फिर हम देखते हैं काकोरी ट्रेन रॉबरी में किसको किसको गिरफ्तार कर लिया गया था, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछा गया है। ये हुई थी 9 अगस्त 1925 को। डेट क्या थी इसकी? 9 अगस्त 1925। और अब एक चीज कर ली गई है रिसेंटली, इसको काकोरी ट्रेन केस की बजाय काकोरी ट्रेन एक्शन कहा गया है, ठीक है। तो सरकार ने इसका नाम बदल दिया है, काकोरी कांड नहीं कहा जाएगा, इसको काकोरी ट्रेन एक्शन कहा जाएगा, ठीक है। तो ये बेसिकली ट्रेन में रॉबरी की गई थी 9 अगस्त 1925 को काकोरी नामक स्थान पे, जो कि लखनऊ के पास है, 10 रिवोल्यूशनरीज के द्वारा की गई थी। ये जो रिवोल्यूशनरीज थे ये किससे संबंधित थे? एक हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन था, एच आर ए, इसके ये सारे रिवोल्यूशनरीज थे, ठीक है। और इसमें किनको किनको पकड़कर फांसी दे दी गई थी, उसमें तीन नाम महत्वपूर्ण हैं, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खान और रोशन सिंह, ठीक है। तो इन लोगों को इसमें, इस केस में फांसी दी गई थी। नाम याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा गया है, राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खान और रोशन सिंह, इन लोगों को 1927 में इस केस के लिए फांसी की सजा दी गई थी। फिर हम देखते हैं कि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ को स्थापित किया गया था 1925 में के बी हेडगेवार के द्वारा। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस, जिसका लिंक हम किससे देखते हैं, वर्तमान की बीजेपी से, बीजेपी पॉलिटिकल पार्टी, इसको के बी हेडगेवार के द्वारा स्थापित किया गया था 1925 में, याद रखिएगा ये। फिर हम देखते हैं कि कम्युनिस्ट पार्टी भी इसी समय पर स्टैब्लिश होती है, कानपुर में इसको स्टैब्लिश किया गया था और 1925 में ही किया गया था।
फिर तो लॉर्ड रीडिंग के समय हुआ क्या? सबसे पहले रविन्द्रनाथ टैगोर ने विश्व भारती यूनिवर्सिटी बना दी, फिर एनसीएम वाला जो चल रहा था चौरी चौरा इंसिडेंट हो गया, उसके बाद चौरी चौरा के बाद स्वराज पार्टी बन गई, नो चेंजर्स और प्रो चेंजर्स की सोच के परिणाम स्वरूप 1 जनवरी 1923 को ये बन गई। और 1924 में इन लोगों ने रेलवे बजट को मिला लिया ब्रिटिशर्स ने, सॉरी अलग अलग कर दिया, सेपरेट कर दिया, क्योंकि ये एक्टवर्थ कमेटी थी 1920-21 की, उसने ऐसा रिकमेंडेशन दिया था तो इन्होंने मान लिया। उसके बाद 25 में रिवोल्यूशनरीज ने कहा कि अब हमको भी कुछ करना है, तो इन्होंने काकोरी ट्रेन रॉबरी केस हुआ, जिसको काकोरी ट्रेन एक्शन कहा जाता है वर्तमान में। और उसके बाद 1925 में ही दो और चीजें हुई, एक आरएसएस का संगठन किया गया, गठन किया गया केबी हेडगेवार के द्वारा, और कम्युनिस्ट पार्टी 1925 में कानपुर में स्थापित की गई। ये सारी चीजें हुई लॉर्ड रीडिंग के समय। उसके बाद आते हैं लॉर्ड इरविन, इनके समय पर क्या-क्या हुआ? तो 1928 में साइमन कमीशन आता है, और साइमन कमीशन का काम क्या था? साइमन कमीशन का काम था भारत में कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के बारे में स्टडी करना, ठीक है, इसीलिए ये 1928 में भारत आए। लेकिन ये भारतीयों को पसंद नहीं आया, क्योंकि इसमें कोई भी भारतीय सदस्य था ही नहीं, और इसमें सारे कौन थे? अंग्रेजी इसके सदस्य थे। तो साइमन कमीशन के बाद जब भारतीयों ने इसका विरोध किया तो उसी विरोध में हम देखते हैं कि लाला लाजपत राय की मृत्यु भी हो जाती है। जब विरोध किया गया तो लॉर्ड बर्केनहेड थे वहां पर, ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर थे लॉर्ड बर्केनहेड उस समय पर, उन्होंने क्या कहा, सॉरी एक चीज थोड़ा सुधार कीजिएगा, लॉर्ड बर्केनहेड जो थे वो सेक्रेटरी ऑफ state थे भारत के लिए, प्राइम मिनिस्टर नहीं थे। तो ये जो लॉर्ड बर्केनहेड थे इन्होंने क्या कहा, इन्होंने चैलेंज किया कि चलो ठीक है, तुम लोग इतना विरोध कर रहे हो साइमन कमीशन का, तो तुम लोग ही अपना बना लो, ठीक है, तुम लोग बनाओ कैसा बनना चाहिए भारत का कॉन्स्टिट्यूशन। तो नेहरू रिपोर्ट आई थी, जिसके हेड किसने किया था, मोतीलाल नेहरू ने किया था, और इसके कुछ मेंबर्स भी थे, उनका नाम मैं आपको यहाँ नहीं बता रही हूँ क्योंकि बहुत सारी ओवरडोज ऑफ इंफॉर्मेशन हो जाएगा। तो नेहरू रिपोर्ट 1928 में पेश की गई थी, और नेहरू रिपोर्ट के समान ही जो जिन्ना थे इन्होंने अपने 14 पॉइंट्स लेकर आए थे उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है। फिर हम देखते हैं आगे चलकर जब ये सब कुछ हो गया तो अब भारतीयों में काफी गुस्सा था, और इन्होंने फिर जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि अब हमको पूर्ण स्वराज चाहिए, पूर्ण स्वराज से कम कुछ भी नहीं चाहिए। तो पहले तो गांधी जी ने उनसे कहा कि थोड़ा टाइम रुक सकते हैं हम, हम थोड़ा वेट करेंगे कि अगर हमारी मांगों को मान लिया जाए, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं पाया। और फाइनली हम देखते हैं कि दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में रावी नदी के तट पर भारतीय झंडा फहराया गया और कहा गया कि हम 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस मनाएंगे। इसीलिए 26 जनवरी को इंपॉर्टेंस देने के लिए आगे चलकर हमने 26 जनवरी को रिपब्लिक डे के रूप में मनाया, ठीक है। तो पूर्ण स्वराज का डिक्लेरेशन होता है उन्नीस सौ उनतीस में।
उसके बाद उन्नीस सौ उनतीस में ही हम देखते हैं कि मेरठ कॉन्स्पिरेसी केस होता है। इसका संबंध कम्युनिस्ट जो लोग थे उनसे था। और फिर बस याद रखिए, ज्यादा अभी फिलहाल इसकी डिटेल में मत जाइए, बस याद रखिए कि मेरठ कॉन्स्पिरेसी केस कब हुआ, उन्नीस सौ उनतीस में हुआ। और इसमें किनको किनको गिरफ्तार किया गया था, जो मेन चार्जेस लगाए गए थे वो लगाए गए थे, और इसमें लगभग इकतीस लोगों को कन्विक्ट ठहराया गया था, जिसमें तीन अंग्रेज भी थे, शामिल थे। इसमें मुजफ्फर अहमद, एस ए डांगे, ठीक है, ये सारे लोग सम्मिलित थे, और साथ में फिलिप स्प्रैट और बेन ब्रैडली, इन लोगों के नाम भी याद रखिएगा। फिलिप और बेन को भी इसमें ठहराया गया था, ये क्वेश्चन पूछा गया है। इसके साथ ही ये क्वेश्चन ये भी पूछा गया है दो हज़ार सत्रह में, ये पूछा गया था कि कौन सा ऐसा ट्रायल था जिसमें वर्ल्ड वाइड जिसको पब्लिसिटी मिली थी और जिसके, जिसमें कमेंट किया गया था अल्बर्ट आइंस्टीन और हेरोल्ड लास्की और रूजवेल्ट द्वारा कन्विक्ट्स के सहयोग में या कन्विक्ट्स के पक्ष में लोगों ने, ऐसे बड़े-बड़े लोगों ने कमेंट किया था। तो वो हमारा मेरठ कॉन्स्पिरेसी केस ही था। तो याद रखिएगा, अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि अल्बर्ट आइंस्टीन, हेरोल्ड लास्की और रूजवेल्ट जैसे लोगों ने किनके फेवर में कमेंट किया था, कौन से केस के जो कन्विक्ट्स थे उनके फेवर में कमेंट किया था, तो वो मेरठ कॉन्स्पिरेसी केस था, ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस का, जो कि कम्युनिस्ट से संबंधित था। उसके बाद आगे हम देखते हैं कि बॉम्बे बॉम्बिंग होती है सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में उन्नीस सौ उनतीस में, और ये बॉम्बिंग किसके द्वारा की जाती है, भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त के द्वारा, और इन्होंने पर्चे बांटे थे बेसिकली बहरों को सुनाने के लिए। ये उन्नीस सौ उनतीस की घटना है। फिर दीपावली डिक्लेरेशन होता है इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस को, और इसके माध्यम से क्या किया जाता है कि इंडिया को डोमिनियन स्टेटस दिया जाएगा, राइट। तो ये जो दीपावली डिक्लेरेशन था ये किसके द्वारा लाया गया था, लॉर्ड इरविन के द्वारा लाया गया था, जिसको दीपावली डिक्लेरेशन के नाम से जाना गया, और इकतीस अक्टूबर को लाया गया था। इन्होंने कहा था इंडिया को हम डोमिनियन स्टेटस देंगे, लेकिन आप देख रहे हैं कि इंडिया को अब पूर्ण स्वराज चाहिए था, और हम दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा रावी के तट पर झंडा फहराया गया था, और इन्होंने कहा था पूर्ण स्वराज ही हमको चाहिए। और फिर इसी समय पर हम देखते हैं हार्टॉक कमेटी का अपॉइंट की जाती है, जो कि किससे संबंधित है, एजुकेशन से संबंधित है। इतना हो गया। कुछ चीजें और हुई इनके समय पर, वो क्या क्या थी, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट लॉन्च किया गया था, गांधी जी का दूसरा मास मूवमेंट उन्नीस सौ तीस में। और इसके बाद ही आप देखते हैं कि राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला शुरू होता है, जो उन्नीस सौ तीस में पहली लॉन्च की जाती है और कंजिक्यूटिवली हर वर्ष एक फिर लॉन्च की गई। फिर इलाहाबाद एड्रेस सर मोहम्मद इकबाल के द्वारा उन्नीस सौ तीस में दिया गया था। इसका संबंध किससे है, मुस्लिम लीग से है इस इलाहाबाद एड्रेस का संबंध। और ये इनका इलाहाबाद एड्रेस इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि माना जाता है कि इसी एड्रेस के माध्यम से पहली बार किसी लीडर ने जो दो नेशन थ्योरी है उसको उस बात को बढ़ावा दिया था। 1930 में इन्होंने इलाहाबाद के एड्रेस में मुस्लिम लीग का इलाहाबाद एड्रेस हुआ था, इलाहाबाद में सेशन, उसमें ये एड्रेस किया था मोहम्मद इकबाल ने।
देखिए फिर हम देखते हैं चित्तागोंग आर्मरी रेड होती है 1930 में। ये बेसिकली रिवोल्यूशनरीज थी, सूर्य सेन के अंतर्गत एक रिवोल्यूशनरीज का गुट था। उन्होंने क्या किया था, उन्होंने प्रयास किया था कि जो भी पुलिस का आर्मरी है, जो आर्म्स है, उनको लिया जा सके, उनको प्राप्त किया जा सके। तो ये 1930 की घटना है, सूर्य सेन के नेतृत्व में ये घटना घटित हुई थी। और उसके बाद हम आगे देखते हैं गांधी इरविन पैक्ट आया 1931 में, और बाद में इन्हीं के समय पर भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव का 1931 में एग्जीक्यूशन होता है। तो ये हमने लॉर्ड इरविन तक देख लिया है। इनके समय पर, लॉर्ड इरविन के समय पर क्या-क्या घटना हुई। लॉर्ड इरविन के समय पर सबसे पहले साइमन कमीशन आता है, जिसका विरोध हुआ और उसके विरोध के ही प्रोटेस्ट में ही लाला लाजपत राय की मृत्यु हो जाती है। फिर बर्कनहेड चैलेंज करते हैं जो सेक्रेटरी ऑफ state होते हैं, और उसके बाद नेहरू रिपोर्ट आती है 28 में और 14 पॉइंट्स जिन्ना के द्वारा दिए जाते हैं। फिर हम देखते हैं जवाहरलाल नेहरू पूर्ण स्वराज डिक्लेरेशन करते हैं रावी नदी के तट पर झंडे को फहराकर। और इसी समय पर एक घटना होती है मेरठ कॉन्स्पिरेसी केस, जो कि कम्युनिस्ट से संबंधित है और जिस पर वर्ल्ड वाइड कन्विक्ट्स का सपोर्ट मिला था कन्विक्ट्स को। और उसके बाद एक बॉम्बिंग होती है सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में। कौन-कौन करते हैं, वो रिवोल्यूशनरीज होते हैं भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त। और इसी के बीच में दीपावली डिक्लेरेशन लॉर्ड इरविन ने घोषित कर दिया था, ये बताने के लिए केवल कि हम डोमिनियन स्टेटस देंगे, जबकि डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए था। तो अगर आपसे पूछा जाए कि दीपावली डिक्लेरेशन पहले हुआ कि पूर्ण स्वराज का जो डिक्लेरेशन किया गया था गांधी जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, वो पहले हुआ, तो दीपावली डिक्लेरेशन अक्टूबर में हुआ और ये दिसंबर में हुआ, ठीक है। और इसी समय पर एक हार्टोग कमेटी बना दी गई थी उन्नीस सौ उनतीस में, जो एजुकेशन से संबंधित थी। और गांधी जी ने अपना थर्ड सेकेंड मूवमेंट जो है वो लॉन्च कर दिया था, जिसके बाद राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस होती हैं। और इसी समय पर मुस्लिम लीग के भी सेशंस चल रहे थे और उन्होंने सर मोहम्मद इकबाल ने इलाहाबाद में टू नेशन थ्योरी सबसे पहले दे दी थी। और एक रिवोल्यूशनरीज की घटना बंगाल में हुई सूर्य सेन के अंतर्गत 1930 में, जिसको चित्तागांव आर्मरी रेड कहा जाता है। और गांधी जी के इन मूवमेंट्स के बाद हम देखते हैं बीच में गांधी इरविन पैक्ट भी होता है, जिसके बाद गांधी जी जाते हैं सेकेंड राउंड टेबल में पार्ट लेने, लेकिन फिर आ जाते हैं वापस, वहां पर उनको कुछ हाथ नहीं लगता है और फिर से वो अपना जो सेकेंड मास मूवमेंट होता है इसको कंटिन्यू करते हैं। और ये रिवोल्यूशनरीज को फांसी की सजा दी जाती है। हमारा वीडियो काफी लंबा हो गया है, बट I hope आपने बहुत कुछ इससे सीखा होगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हम अब क्वेश्चंस भी देख लेते हैं, इसके थोड़े से क्वेश्चंस हैं। देखिए पहला क्वेश्चन है कि इनमें से कौन भारत का प्रथम वाइसरॉय था। आसान सा प्रश्न है, क्लाइव थे, कॉर्नवालिस थे, कैनिंग थे या फिर रिपन थे। तो आपको पता है वो कौन थे, वो थे लॉर्ड कैनिंग। ऑप्शन सी सही हो जाएगा।
फिर क्या दिया हुआ है, ब्रिटिश काल में भारत में प्रथम जनगणना किसके कार्यकाल में हुई थी? तो प्रथम जनगणना पूछी गई है, कंफ्यूज मत होइएगा। डफरिन थे, लिटन थे, मेयो थे या फिर रिपन। तो प्रथम जनगणना मेयो के समय पर हुई थी, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। फिर देखते हैं, निम्नलिखित में से किस वाइसरॉय की अंडमान निकोबार द्वीप में अपराधी द्वारा हत्या कर दी गई थी? ये क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये हमने यहाँ पर डिस्कस नहीं किया है। तो हत्या किसकी की गई थी अंडमान निकोबार में? वो लॉर्ड मेयो थे, ठीक है, जिन्होंने सेंसस पहली बार करवाया था मेयो, तो इन्हीं की हत्या कर दी गई थी अंडमान और निकोबार में जब ये अपने टूर पर थे। तो ऑप्शन यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। फिर है कि भारत के वाइसरॉय के रूप में सबसे लंबा कार्यकाल किसका था? तो अब आपको सबके कार्यकाल याद होने चाहिए, तो थोड़ा याद करने की कोशिश कीजिए। कर्जन, डफरिन, हार्डिंग और मेयो में से सबसे ज्यादा लंबा किसका कार्यकाल था? तो इनमें सबसे ज्यादा लंबा कार्यकाल था कर्जन का, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। फिर हम देखते हैं भारत में स्थानीय स्वशासन संस्थाओं को 1882 में किसके द्वारा सुदृढ़ किया गया था? तो किसके द्वारा किया गया था? बार्लो के द्वारा, रिपन के द्वारा, कर्जन या फिर लिटन। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा लॉर्ड रिपन के द्वारा सुदृढ़ किया गया था, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। आगे दिया हुआ है पुरातत्व विभाग की स्थापना किसके काल में की गई थी? आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट की स्थापना किसके काल में की गई थी? तो आर्कियोलॉजिकल जो डिपार्टमेंट है ये स्थापित किया गया था कर्जन, वेलेजली, विलियम बेंटिक या फिर वॉरेन हेस्टिंग्स। तो, तो ये स्थापित किया गया था कर्जन के समय पर, ठीक है, कर्जन के समय पर इसको स्थापित किया गया था, ऑप्शन ए सही होगा यहाँ पर। फिर कहा गया है प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम यानी कि एंशिएंट मॉन्यूमेंट्स प्रिजर्वेशन एक्ट, ये किसके कार्यकाल में पारित किया गया था? मिंटो, लिनलिथगो, कर्जन या फिर कैनिंग। तो इसको पारित किया गया था कर्जन के समय पर, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। फिर है इनमें से कौन भारत का एकमात्र यहूदी वाइसरॉय था, यानी कि ज्यूइश वाइसरॉय कौन था? कर्जन, कैनिंग, इरविन या फिर रीडिंग। तो जो एकमात्र ज्यूइश वाइसरॉय थे वो थे रीडिंग, ठीक है, रीडिंग 1921 से 26 वाले जो थे रीडिंग, उनका ये वो एकमात्र यहूदी थे। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। फिर देखिए अब मैं वीडियो को यहीं पर एंड कर रही हूँ। current अफेयर का टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे क्योंकि ऑलरेडी वीडियो बहुत बड़ा हो गया है। आई होप आप इसको एक बार देख लीजिएगा और स्पीड बढ़ाकर देख लीजिएगा, चीज़ें कवर हो जाएंगी। बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने यहाँ पर करी हैं डिस्कस, जिनके पेपर में पूछे जाने की संभावना है। तो ऑल द बेस्ट, हम current अफेयर का टॉपिक नेक्स्ट उसमें कर लेंगे। Thank you so much.